हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने Indus Valley Civilization की कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हड़प्पा, मोहनजोदारो और लोथल को कवर किया था। और आज की इस वीडियो में हम लोग Indus Valley Civilization की एक और इम्पॉर्टेंट साइट Dholavira को कवर करेंगे। Dholavira Rann of Kutch के खदीर आइलैंड में लोकेटेड है और ये Gujarat में है। इस साइट को 1967 में सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा। बट इस साइट के एक्सकवेशन की शुरुआत हुई 1989 में और इस साइट का एक्सकवेशन 2005 तक चलता रहा। और अभी रिसेंटली 2021 में इस साइट को UNESCO World Heritage site की लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। इस साइट को डिस्कवर किया था जेपी जोशी ने और इसको एक्सकवेट किया गया था आर एस बिष्ट के निर्देशन में। आज अगर हम इस साइट को देखें तो ये समुद्र से काफ़ी दूर है और इस एरिया में वाटर लेवल भी काफ़ी लो है। बट माना जाता है कि प्री हिस्टोरिक टाइम में Rann of Kutch में वाटर लेवल्स काफ़ी हाई रहे होंगे, जिसकी वजह से बोट्स Dholavira तक डायरेक्टली पहुंच जाती होंगी। Gujarat के मैप को अगर जूम किया जाए तो हम यहाँ पर खदीर आइलैंड को देख सकते हैं, जहाँ पर Dholavira साइट डिस्कवर हुई है और इसके चारों तरफ आप Rann of Kutch को देख सकते हैं। इस एरिया में 160 सेंटीमीटर से भी कम रेनफॉल होती है और इसीलिए ये एरिया ड्रॉट प्रोन है, यानी यहाँ पर सूखा पड़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। और इसीलिए Dholavira की टाउन प्लानिंग में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ के लोगों ने किस तरह सूखे से बचने के लिए प्रोविजंस किए हुए थे। एक्चुअली Dholavira के नॉर्थ और साउथ से दो नैरो स्ट्रीम्स पास होती हैं, मनसर स्ट्रीम और मनहर स्ट्रीम। बट क्योंकि ये सीजनल स्ट्रीम्स हैं और इनमें हमेशा पानी नहीं रहता है, इसीलिए Dholavira की टाउन प्लानिंग में एक यूनिक और impressive water harvesting and management system देखने को मिलता है। इन लोगों ने अराउंड 16 वाटर रिजर्वायर्स और टैंक्स बनाए हुए थे और इन दोनों रिवर्स के ऊपर डैम्स भी बनाए थे, जिनसे वाटर को चैनलाइज किया जाता था इन रिजर्वायर्स में। ये रिजर्वायर्स एक दूसरे से कनेक्टेड थे और इनके थ्रू वाटर को ना सिर्फ स्टोर और प्रिजर्व किया जाता था बल्कि डिफरेंट पर्पसेस के लिए भी यूज़ किया जाता था। फॉर एग्जांपल, इनमें से कुछ रिजर्वायर्स के थ्रू वेल्स को फिल किया जाता था फॉर ड्रिंकिंग पर्पसेस और कुछ रिजर्वायर्स को इरिगेशन और एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए भी यूज़ किया जाता था और कुछ को बेदिंग पर्पस के लिए। इन रिजर्वायर्स की कैपेसिटी इतनी थी कि अगर स्ट्रीम्स में बिल्कुल भी पानी ना हो और कोई भी रेनफॉल ना हो तो भी Dholavira के लोग एक साल तक इस पानी से काम चला सकते थे। इसके अलावा रेन वाटर को भी स्टोर करते थे और उसके लिए इन्होंने छः छः फीट चौड़ी ड्रेन्स बनाई हुई थी। और जैसा कि हमने बाकी हड़प्पन साइट्स में देखा, यहाँ पर भी वेस्ट में हायर प्लेटफॉर्म पर आपको एक सिटेडल देखने को मिलता है और ईस्ट में लोअर टाउन। सिटेडल में आपको एडमिनिस्ट्रेटिव और रिचुअलिस्टिक पर्पस के लिए यूज़ होने वाली लार्ज बिल्डिंग्स देखने को मिलती हैं। यहाँ पर बड़े-बड़े कुएं यानी लार्ज वेल्स भी थे और लोअर टाउन में एविडेंसेस मिलते हैं different type of craft activities के, जैसे कि बीड मेकिंग, शेल वर्किंग और पॉटरी के, यानी यहाँ पर आर्टिशियंस रहा करते होंगे।
बट dholavira की खास बात यह है कि इस साइट में आपको दो नहीं बल्कि तीन सेक्शंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर एक मिडिल टाउन भी है जो कि लोअर टाउन और सिटेडल से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। यहाँ पर बड़े-बड़े घर हैं जिसमें स्पेशियस रूम्स हैं जो शायद वेल टू do families को बिलोंग करते होंगे। मिडिल टाउन dholavira के अलावा और किसी भी दूसरी हड़प्पन साइट में नहीं मिला है और ये तीनों सेक्शंस फोर्टिफाइड हैं। कहने का मतलब एक दूसरे से वॉल से सेपरेटेड हैं। इसके अलावा सिटेडल के वेस्ट में हमें एक एरिया और देखने को मिलता है जिसे बेली कहा जाता है। माना जाता है कि यहाँ सिटेडल में काम करने वाले लोग रहा करते होंगे। dholavira में एक ज़बरदस्त चीज़ और देखने को मिलती है और ये है सेरीमोनियल ग्राउंड। बेसिकली ये एक ओपन स्पेस है जो कि बहुत ही बड़ी जगह है। हो सकता है कि ये किसी सेरेमोनियल पर्पसेस के लिए यूज़ की जाती हो। और इसी के साथ है एक स्मॉल स्टेडियम। इसे स्टेडियम का अर्लीस्ट एविडेंस माना जाता है। और हाँ, dholavira के आर्किटेक्चर में सैंड स्टोन का लार्ज स्केल यूज़ देखने को मिला है जो कि इस साइट को बाकी हड़प्पन साइट से अलग करता है क्योंकि दूसरी साइट्स में बर्न्ड ब्रिक्स का यूज़ ज़्यादा है। इसके अलावा इस साइट से एक साइन बोर्ड भी मिला है जिसे फॉलन साइन बोर्ड कहा गया है। इस साइन बोर्ड पर एक इंस्क्रिप्शन है जिसमें 10 लेटर्स हैं जिन्हें वाइट जिप्सम से बनाया गया है और ये साइन बोर्ड वुडन का होगा जिस पर ये इंस्क्रिप्शन जिप्सम से लिखी हुई होंगी। वैसे तो इस इंस्क्रिप्शन को अभी तक डेसिफर नहीं किया जा सका है क्योंकि हड़प्पन स्क्रिप्ट अभी तक डेसिफर नहीं हुई है, बट माना जाता है कि ये शायद इस शहर का नाम होगा या फिर यहाँ के रूलर का नाम होगा। और क्योंकि ये वुडन बोर्ड इतनी सदियों से ज़मीन के नीचे दबा हुआ था तो ये तो समय के साथ डीके हो गया, बट इंस्क्रिप्शन अभी तक इंटैक्ट है और इसके कैरेक्टर्स काफ़ी बड़े हैं। एक एक कैरेक्टर का साइज़ 37 क्रॉस 25 सेंटीमीटर का है। अगर आप अंदाज़ा लगाना चाहते हैं कि ये कैरेक्टर्स कितने बड़े हैं तो आप मान सकते हैं कि आपके अंगूठे और इंडेक्स फिंगर के बीच का जो डिस्टेंस स्ट्रेच करने पर होता है वो 18 सेंटीमीटर का होता है। इसे आम भाषा में एक बिलांत कहते हैं। तो आप मान सकते हैं कि इस साइन बोर्ड का एक एक कैरेक्टर ऑलमोस्ट 2 बिलांत लंबा और 1.5 बिलांत चौड़ा है। इसके अलावा और क्या-क्या मिला है हमें dholavira में, तो dholavira के टाउन में हमें रेक्टेंगुलर सील्स देखने को मिलती हैं जिन पर कोई मोटिफ नहीं है। हालांकि यहाँ पर भी यूनिकॉर्न सील्स और वो सब तो हैं ही, लेकिन हम सिर्फ उन चीज़ों की बात कर रहे हैं जो यहाँ पर थोड़ी अलग हैं। हमें यहाँ पे पॉलिश्ड पिलर भी देखने को मिले हैं जिनसे यहाँ के लोगों की सिविल इंजीनियरिंग की समझ का पता चलता है। और हाँ, यहाँ पर सिटाडेल में दो स्टोन पिलर्स भी मिले हैं जो कि किसी दूसरी हड़प्पन साइट्स में नहीं मिले हैं। वैसे ये अभी तक पता नहीं लगाया जा सका है कि ये किस लिए बनाए गए होंगे। तो ये तो बात हो गई कि dholavira साइट के अंदर क्या-क्या चीज़ें मिली। फोर्टिफिकेशन के बाहर हमें सिमेट्री देखने को मिलती है और इस सिमेट्री से पता चलता है कि dholavira के लोग मेगालिथिक बरियल प्रैक्टिसेस में बिलीव करते थे। तो ये थी डिटेल्स dholavira की। एंशिएंट हिस्ट्री की सभी वीडियोस की पीडीएफ आप Bookstawa App से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंडियन पॉलिटी और इंडियन हिस्ट्री को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you for watching and supporting Bookstawa.